नमस्कार, Target with Alok Online Institute में आपका स्वागत है मैं हूँ विवेक मिस्र 8 पियम न्यूच बुलेटिन में सबसे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना आपको मालूम है कि संगलोक सिवा आयोग ने IAS 2021 की प्रारंभिक और मुख्य परिक्षा के लिए तारीखों को घोशित कर दिया है अब ऐसे में देखा जाए तो ठीक 9 महिने का ही समय आपके पास तयारी के लिए सुरक्षित है IAS और PCS परिक्षाओं के लिए प्रारंभिक और मुख्य परिक्षा के लिए सामान्य अध्यन एक विस्त्रित चुनावती के रूप में है स्रेष्ट सिक्षकों की टीम के साथ टार्गेट विद आलोक इंस्टिट्यूट में IAS और PCS टार्गेट ओनलाइन बैच में कक्षाएं 15 सितम्बर से प्रारंभ हो रही है जिसके लिए 9 महिने की अवधी निर्धारित की गई है हम सिर्फ पढ़ाते नहीं बलकी प्रसासनिक अधिकारी की तरह सोचने की क्षमता भी विक्सित करते हैं जिससे बेहतर तरीके से कम समय में प्रारंभिक और मुख्य परिक्षा के लिए सामानने अध्यान को तैयार किया जा सके आलोक सर के कुसल नर्देशन में 1150 घंटे की कक्षा 60 रणनीती के साथ देश के सर्वस्त्रेश्ट विशेशग्यों की टीम एक मंच पर निवनतम सुल्क में हमारे कक्षा कारिक्रम के तहत प्रारंभिक परिक्षा में सामानने अध्यान और सीशेट मुख्य परिक्षा में सामानने अध्यान और निबंध सामिल है इसके अंतरगत प्रारंभिक और मुख्य परिक्षा के लिए सभी टॉपिक का विश्त्रित कवरेज होगा सभी टॉपिक अंतर विश्यक समझ के साथ मुख्य परिक्षा के लिए तैयार कराया जाएगा प्रारंभिक और मुख्य परिक्षा के लिए अलग-अलग हस्त लिखित और सारगरभित नोट्स सीसेट की कक्षाओं का संपून कारिक्रम अखिल भारती अस्तर पर टेस्ट सिरीज सुबिधाएं इस बैच में प्रवेश लेने के लिए 9918000454 पर इंट्री आयेस लिखकर वाटसप करें हमारे इस बैच से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए दिये गए नंबरों पर संपर्क करें और अब खबरों की तरफ बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले आज की हेटलाइन्स पर एक नजर पूरी दुनिया में उठ रहा एक बड़ा सवाल आखिर चीन के लिए कौन कर रहा जासूसी कई भारती हस्तियों का नाम सामिल कांग्रेस नेता वेणु गोपाल ने पूछा सवाल क्या भारत सरकार को नहीं पता है यह मामला अमेर्की राष्टपती चुनाव में कई राज़ पोस्टल वोटिंग को सुगम बनाने को लेकर कर रहे हैं प्रयास भारत से अलग अमेरिका में सभी चुनाव राज्यों द्वारा कराए जाते हैं संपन भारत में भी खास वर्गों के लिए है पोस्टल वोटिंग की सुभधा एक सवाल जो पूरी दुनिया की सुरक्षा और गुप्तचर एजंसियों के लिए बड़ी चुनवती है कि आखिर चीन के लिए जासूसी कौन कर रहा है यह मामला भारत के लिए भी काफी चुनव इसी बीच कांग्रेस नेता और सांसद केसी विणु गोपाल ने केंद्र सरकार से भारती राजनेताओं और ट्रमुख अधिकारियों पर चीन की जासूसी के मुद्दे पर स्पस्टी करण मांगा है राजसभा सुनवाई के दौरान स्री विणु गोपाल ने कहा कि मीडिया खबरों के अनुसार चीन की कम्मिनिस्ट पार्टी और सरकार से जुड़ी सेंजेन इस्थित्यक कमपनी जिन हुआ डेटा इनफॉर्मेशन पर तकरीबन 10,000 भारती नागरिकों की डिजिटल निगरानी का गंभीर आरोप लगा है इसमें राष्टपती उपराष्टपती प उनकी जानकारी में है और अगर है तो सरकार इस बारे में क्या कारिवाही कर रही है मजे की बात तो यह है कि हाल ही में ग्रिह मंत्राले ने राज्य सभा सदस्यों को बताया था कि बीते च्छा माह में चीन की तरप से कोई घुस पैठ नहीं हुआ है आपको बता दें कि एक अखबार में दावा किया गया है कि चीन की सेंजेन इस्थित सूचना तकनिक कमपनी जिन हुआ के तार चीन की कम्मिनिस्ट पार्टी से जुड़ा है अखबार की रिपोर्ट के अनुसार जब चीनी कमपनी से इस संदर्व में बात करने का प्रयास किया गया तो कमपनी ने अपनी वेब साइट ही बंद कर दिया यह कंपनी न सिर्फ भारतियों की बलकि आस्ट्रेलिया और ब्रिटेन के भी चर्चित हस्तियों और सरकारी अधिकारियों का डेटा बेस तैयार किया है लंदन का डेली मेल लिखता है कि कंपनी ने महारानी और प्रधानमंत्री सहित 40,000 लोगों का डेटा बेस तैयार किया है इस मुद्दे पर बिजेपी सांसद राजीव चंदर सेखर ने कहा कि यह डिजिटल जासूसी का दौर है और अब डेटा प्रोटेक्शन और प्राइवेसी सिर्फ अध्यन का विशय नहीं रह गया है वहीं कांग्रेस प्रवक्ता रण इस पूरे मामले में एक बड़ी बात यह है कि दिल्ली की Observe Research Foundation ने इस पूरे मुद्दे पर स्तोध भी किया और पाया की साल 2017 में ही चीन ने National Intelligence Law लागू किया है जिसके अनुछेद 7 और 14 में असपस्ट रूप से कहा गया है कि जब जरूरत महसूस हो तो चीनी नागरिकों औ यह काम करना होगा इन सब के बावजूद एक बात जो सामने आ रही है उसमें यह साफ हो जाता है कि आज Artificial Intelligence दुनिया भर में जानकारिया जुटाने का एक महत्वपून जरिया बन चुका है आज Artificial Intelligence एक बड़ा ब्यापार है जो Applications और Website के जरिये चलता है और लोगों से ज हुए अमेरिका के कई राज पोस्टल वोटिंग विकल्पों को आसान बनाने का प्रयास कर रहे हैं पोस्टल वोटिंग का विकल्प COVID-19 महामारी के कारण चुना जा रहा है सयुक्त राज अमेरिका में भारत के विपरीत व्यवस्था है यहां राष्टिय अस्तर पर चुना कैसे कराते हैं जिसके लिए अलग-अलग प्रांतों में नियम भी अलग-अलग होते हैं आसान भासा में कहें तो अमेरिका में सभी संखिय राज और स्थानिय चुनाव सीधे व्यक्तिकत तोर पर राज्यों की सरकारों द्वारा आयोजित कराए जाते हैं आपको बता दे कि अमेरिका का प्रत्यक राज पोस्टल वोटिंग की अनुमती देता है लेकिन नियम हर राज में अलग-अलग हैं कुछ राज तो मतदाताओं को अनुपस्थिती मतपत्र की भी व्यवस्था करते हैं अगर वे इस बात को अस्पष्ट करते हैं कि वे चुनाओ के दिन ब्यक्तिकत रूप से उपस्थित क्यों नहीं हो सकते इस परिस्थिती में इमेल की जरिये मतदान देने की अनुमती मिलती है वहीं दूसरी और कुछ राज में नो एक्सक्यूस अब्सेंटी वोटिंग की व्यवस्था है जहां मतदाताओं को बिना कारण बताए ही अनुपस्थिती मतपत्र मिल जाता है तो वहीं कुछ राज वोट बाई इमेल की भी सुबधा देते हैं गरतलब है कि साल 2016 के अमेरिकी चुनाओं में डाक मतपत्रों के जरिये तकरीबन 24% मतदान हुआ था लेकिन इस बार की चुनाओं में इसमें इजाफा होने की संभावना ब्यक्त की जा रही है इस बार की चुनाओं में डोनाल्ड ट्रम्प और उनके समर्थकों का मानना है कि पोस्टल वोटिंग से अनाचार को बढ़ावा मिलेगा हलाकि पार्टी का एक वर्ग डोनाल्ड ट्रम्प से असहमत नजर आया इनका मानना है कि डोनाल्ड ट्रम्प जान बुचकर डाक मतदान को बाधित कर रहे हैं भारत में पोस्टल वोटिंग की बात करें तो भारत में पोस्टल बैलेट की सुरुवात भारत सरकार द्वारा 21 अक्टूबर 2016 को निर्वाचनों का संचालन नियम 1961 के नियम संख्या 23 में संसोधन करके किया गया था देश में ससस्त्र बलों के करमचारी, देश के बाहर कारियरत अधिकारी, चुनावी कारियों में कारियरत अधिकारी और सेना अधनियम 1950 के तहत आने वाले सभी बलों को डाक मतपत्र के माध्यम से वोट डालने की अनुमती है और अबंत में कुछ अन्य महत्वपून खबरों पर एक नजर लोग सभा में 14 सितंबर को राश्टिय होम्योपैथी आयोग विधेयक 2020 के साथ राश्टिय चिकितसा पद्धती विधेयक 2020 को भी पारित कर दिया गया इन विधेयकों का उद्धे से भारती चिकितसा पद्धती के लिए उच्च अस्तरिय चिकितसकों की उपलब्धता को सुद्धर करना है राश्टिय होम्योपैथी आयोग विधेयक 2020 राश्टिय होम्योपैथी आयोग की अस्थापना के लिए होम्योपैथी केंद्री अधनियम 1973 का स्थान लेगा इस आयोग में 20 सदस्य होंगे इसमें अध्यक्ष के अलामा होमियोपैथी सिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष राश्टिय होमियोपैथी संस्थान के महानिदेशक के साथ होमियोपैथी के लिए चिकित्सा समिक्षा और रेटिंग बोर्ड के अध्यक है भारत को संयुक्त राष्ट आर्थिक और सामाजिक परिषद यानि एकोनोमिक एंड सोशल काउंसिल के महिला इस्थिती आयोक का सदस्य चुना गया है भारत चार वर्सों के लिए यानि 2021 से 2025 तक इस प्रतिष्ठित संस्थान का सदस्य बना रहेगा भारत का चैन स्त्री पूरुस समानता और महिला ससक्ती करण के प्रति भारत को प्रतीक माना जा रहा है इस चुनाव में भारत अफगानिस्तान और चीन ने भाग लिया था 54 सदस्यों के बीच किये गए चुनाव में भारत के साथ अफगानिस्तान को भी जीत मिली लेकिन चीन को आधी से भी कम मत मिले आपको बता दें कि संयुक्त शब्द आर्थिक और सामाजिक परिशद आर्थिक सामाजिक और परियावरण को आगे बढ़ाने के लिए संयुक्त राष्ट का एक प्रमुख अंग है वितम सारबजने क्षेत्र बैंकों डोरिस्ट बैंकिंग सेवाएं शुरू की है इसे वरिष्ट और दिव्यांग जनों को सारबजने क्षेत्र के बैंकों में लाभ की उमीद की जा रही है बैंकिंग सुधार के एक हिस्से के रूप में डोरिस्ट बैंकिंग सेवाओं के अंतरग जैसे चिक प्राप्त करना, डिमांड ड्राफ्ट, आर्डर प्राप्त करने जैसी सेवाएं ग्रांकों को घर बैठे उपलब्ध हो पाती हैं, लेकिन नए सुधारों के तहत अब बैंक की वित्तिय सेवाएं भी अक्टूबर 2020 से घर बैठे उपलब्ध हो जाएंगी, प्रारं 16 सितंबर को विश्व ओजोन दीवस मनाया जाता है, इसको मनाने का उद्दे से ओजोन के विशय में लोगों को जागरू करना है, ओजोन सूरी की हानिकारक यूवी किरणों से प्रित्वी और प्रित्वी के जीवों को सन्नक्षित करता है, ओजोन परत के बिगड़ने से ज सन्रक्षन को लेकर विश्व भर में जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है, इस वर्ष विश्व ओजोन दीवस की थीम जीवन के लिए ओजोन ओजोन परत सन्रक्षन मुहिम के 35 वर्ष पूरा होने पर इसके थीम में 35 साल जोडा गया है, 1988 बैच के आईएस अधिकारी राजेस खुलर को विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है, मंत्री मंडल की नियुक्ती समिती ने खुलर को पदभार ग्रहन करने की तारीक से तीन वर्ष के कारेकाल की मंजूरी दे दी है, खुलर वर्तमान में हरियाना के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खटर के प्रधान सचिव के रूप में तैनाथ हैं, नवंबर में विश्व बैंक का हिस्सा बनेंगे, खुलर कारीकारी निदेशक के तौर पर विश्व बैंक में भारत, बंगलादेश, भूटान और स्रीलंका का प्रतनिधित्व करेंगे, इस समय बेशो बैंक समूह में 25 कारी-कारी निदेशक सामिल हैं जो प्रत्य एक देश या देशों के निर्वाचन क्षेत्र का प्रतनिधित्व करते हैं फिलहाल 8 पीम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ सेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिया टार्गेट विन आलोक ऑनलाइन इंस्टिट्यूट से मुझे दीजिए इजाजत नमस्कार